बिल्कुल ठीक रहा। और कल जो भी वो रेजिस्टेंस बैंड जो दिए थे आर वन आर टू के बीच में सारे समीकरण थमते हुए नजर आए थे शुरुआती ट्रेड में। आज का फ्रेश अप्रोच अब क्या रखें? ग्लोबल हैंडओवर ठीक है, सेटअप थोड़ा सा बेहतर ही हुआ है कल से आज के बीच में, तो अब क्या करना है?
हम्म। बिल्कुल, देखिए अच्छा एक चीज़ और मैं डिस्कस करूं, मैं जो कल अप्रोच में भी एक चीज़ कही थी कि या तो आप बुक कर लें या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बढ़ा दें। बुक करना मैं नॉर्मली क्यों गलत मानता हूं, क्योंकि एक बार आप बुक कर लेना फिर री एंट्री टफ हो जाती है, तो इसके लिए तो इसके लिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस एक बेटर होता है। लेकिन कल थोड़ा कल मैं थोड़ा सा एक्सेप्शन इसलिए रखा था क्योंकि एक एग्जैक्ट हज़ार पॉइंट की रैली हो गई थी, प्लस कल थर्टीन डे था इसके लिए। खैर एनीवे नंबर्स पर आते हैं। फर्स्ट रेजिस्टेंस है आपका पच्चीस तीन सौ पचास से पच्चीस चार सौ पर, कल भी यही था, परसों भी यही था, ऑल टाइम हाई भी यहीं पर है, तो ये आपकी पहली रेजिस्टेंस है। उसके बाद बड़ी रेजिस्टेंस nifty पर प्लेस है पच्चीस चार सौ पचास से पच्चीस पाँच सौ। मंथली ऑप्शंस का अगर आप डेटा देखेंगे तो सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग जो है वो पच्चीस पाँच सौ पर हुई है, तो पच्चीस साढ़े चार सौ, पच्चीस पाँच सौ के करीब यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आपको थोड़ा सा रेजिस्टेंस मार्केट देगा। सपोर्ट कहाँ मिलेगा आपको? पहला पच्चीस दो सौ से पच्चीस दो सौ पचास, ऑप्शंस के हिसाब से भी कल का लो भी यहीं प्लेस है पच्चीस दो सौ पैंतीस। ये एक बाय जोन होगा, एक जिसे कहते हैं एक लीप ऑफ फेथ वाला बाय जोन होगा, और एक बड़ा सपोर्ट आपको मिलेगा पच्चीस हज़ार से पच्चीस हज़ार एक सौ, जो कि चार्ट बेस्ड है, तो इसकी वजह से। और अगर आप कैरी कर रहे हैं लॉन्ग्स तो स्टॉप लॉस वही रहेगा, चेंज नहीं होगा पच्चीस एक सौ का। कल nifty क्योंकि बहुत ज़्यादा चला नहीं है, चालीस बयालीस पॉइंट, तो पच्चीस एक सौ का ही हमारा स्टॉप लॉस रहेगा एग्जिस्टिंग लॉन्ग पोजीशंस के लिए। फ्रेश एंट्री कहाँ करनी है? देखिए फ्रेश एंट्री के लिए पच्चीस एक सौ पचास से पच्चीस दो सौ एक अच्छा जोन है, और अगर और नीचे का लेवल मिल जाए तो ऐड कर दीजिए, और एक सिस्टम में फ्रेश ट्रेड्स के लिए स्टॉप लॉस डाल दीजिए करीब करीब पच्चीस हज़ार का। जो मेरा एक व्यू था कल कि चौबीस आठ सौ, आठ सौ पचास मिले तो वो नो ब्रेनर होगा, अभी मुझे नहीं लग रहा कि वो जोन आएगा। अभी तो आपको अगर यही मिल जाए पच्चीस एक सौ पचास, पच्चीस दो सौ मिल जाए, इसी पर आपको एक ट्राई करना पड़ेगा कि ट्राई करके देखते हैं एक रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से कि पच्चीस हज़ार का स्टॉप लॉस लगाकर ये ट्रेड सही बैठ रही है या नहीं बैठ रही है।
ओके, ये है nifty का अप्रोच आज मंगलवार के दिन। निफ्टी बैंक स्क्रीन्स पर आएगा, जिसको लेकर बार बार बात हो रही है। पोजिशनल कंफर्ट नहीं, intraday में ट्रेडिंग के मौके ढूंढे जा सकते थे और intraday में जाते जाते मूव्स बने भी, पर वो मूव्स थम गए थे अपने रेजिस्टेंस बैंड के आसपास।
बिल्कुल।
सब लेने के था तो सबड्यूड सेशन, छोटे दायरे में ही था। और आज फिन nifty की वीकली की तैयारी, कैसा लग रहा है पोजीशन निफ्टी बैंक? जब तक स्क्रीन कहेगी नहीं तब तक अपने एंट्री नहीं करनी, आपने ब्यूटीफुली समझा रखा है, लेकिन अपने लेवल्स क्या वॉच आउट करने हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए एक चीज़ मैं लेकिन जोड़ देता हूँ, बैंक nifty ने गिरना बंद कर दिया एटलीस्ट, मतलब पोजिशनली बैंक nifty ने उतना पैसा नहीं बनाया होगा जितना nifty ने बनाया होगा, लेकिन बनाया होगा फिर भी।
हाँ, हाँ, ट्रू।
सात दिन में देखेंगे अगर आप तो एक परसेंट, चौदह दिन में तीन परसेंट, तो चला तो है, ऐसा नहीं है कि नहीं चला है। तो मैं जब कहता हूं कि पोजिशनल कंफर्ट नहीं है, मैं रिलेटिव परफॉर्मेंस कर रहा हूँ देखिए पैसा लिमिटेड है, ऐसा तो है नहीं कि भाई आपके पास अनलिमिटेड पैसा है, आपने ब्रोकर को बोल दिया कि मेरा nifty भी ले ले, मेरा बैंक nifty भी ले ले, ये भी ले ले, वो भी ले ले, ऐसा तो है नहीं, वो ब्रोकर भी फ्री में आपको करे, करेगा नहीं।
Yes.
तो इसके लिए अवॉइड की कॉल रही कि बाकी ज़्यादा आपको बैंग फॉर द बक दे रहे हैं, लेकिन बैंक nifty समहाउ कुछ तो इसको दिक्कत है। यहाँ पर कंफर्ट है वैल्यूएशन का, लेकिन स्क्रीन पर अभी भी वो डिस्प्ले नहीं हो रहा है। देखते हैं कहाँ पर आएगा वो कंफर्ट। अभी के लिए रेंज है इक्यावन हज़ार से इक्यावन हज़ार आठ सौ और बैंक nifty को इंट्राडे ट्रेड करें। अच्छा एक चीज़ मैं बताऊं, लेकिन अगर आप एक, अगर मेरे को स्क्रीन पर दिखा दे, मैं, मैंने खैर डेटा देखा नहीं है, अगर फॉर एग्जांपल आप एक हफ्ते का nifty bank versus nifty finance देख लें, nifty फाइनेंस जो है वो फिर भी रिलेटिवली बेटर है compare to nifty bank. Nifty finance ये देखिए सेवन डेज का चार्ट आपको थोड़ा बेटर दिखेगा, एक शेड बेटर दिखेगा, क्योंकि एनबीएफसी ने अच्छा करना शुरू कर दिया। आप देखिए बजाज फाइनेंस, फिनसर्व, बाकी की सारी एनबीएफसी अच्छा कर रही हैं। तो एक अप्रोच ये हो सकती है कि अगर आपको फाइनेंशियल्स में काम करना भी है ना, तो एनबीएफसी चुने या nifty फाइनेंस चुने वर्सेस nifty bank, वो थोड़ा फिर भी आपको रिलेटिवली बेटर ऑप्शंस दे रहा है इस समय। लेकिन शॉर्ट नहीं है बैंक nifty में भी, बैंक nifty में भी शॉर्ट नहीं है, क्योंकि बैंक nifty ने भी साइन तो दिखाए हैं कि बॉटम यहाँ बन चुका है। अब ब्रेकआउट आएगा या नहीं आएगा, बहुत लोग कोशिश कर रहे हैं ब्रेकआउट आएगा या होप कर रहे हैं आ जाए शायद, लेकिन अभी तक तो स्क्रीन पर साइन नहीं है कि कोई ब्रेकआउट आया बैंक nifty पर।